सो, दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी कल का अपडेट न्यूज देख करके चौंक गए होंगे। मैं भाई बिल्कुल सरप्राइज हो गया कि not coin हमारा जो है binance के लॉन्च पूल पर आ रहा है, आ रहा है launchpool पर, वो भी बहुत बड़ी बात है। उससे भी बहुत बड़ी बात है कि यह binance के एक्सचेंज पर भी लिस्ट होने वाला है। दोस्तों दुनिया का number one branded exchange Binance exchange पर हमारा not coin यहाँ पर जो है लिस्ट होने वाला है। तो price में इसका मान के चलो कि हंड्रेड हंड्रेड परसेंट का, यानी कि लगभग वन एक्स टू एक्स का यहाँ पर जो है लिस्टिंग गेन हमें देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लोग मान लेते हैं कि not coin हमारा एक डॉलर पर लिस्ट होने वाला था binance के लिस्टिंग से पहले, मतलब binance का जो लिस्टिंग हो रहा है binance पर, उससे पहले एक डॉलर पर अगर लिस्ट हो रहा था तो binance का लिस्टिंग का न्यूज सुन के ये दो डॉलर पे लिस्ट होगा, ठीक है। तो चलिए क्या है, किस तरीके से फार्मिंग वगैरह का न्यूज आया हुआ है, क्या है अपडेट और इसकी price क्या हो सकती है, सारा सब कुछ इस वीडियो में मैं डिस्क्राइब करने वाला हूँ। वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है भाई, इतने दिनों से हम लोग mining कर रहे थे, मैं तो ये नहीं कहूंगा कि बहुत दिनों से हम लोग mining कर रहे थे भाई, तीन मंथ mining बहुत ज्यादा नहीं होता है। हम लोगों ने साल साल भर, डेढ़ डेढ़ साल, और आप लोग देख रहे होंगे कि Pi Network में तो पांच साल लोगों ने समय दिया हुआ है। तो इस हिसाब से तीन मंथ बहुत ज्यादा समय नहीं होता है। तीन महीने के अंदर में भाई binance पर लिस्टिंग आ गया। अभी तक मुझे लग रहा है कि कोई भी Mining App डायरेक्ट इस तरीके से इतना बड़ा सरप्राइज नहीं दिया हुआ था। तो मैं हमेशा से कह रहा था, देखिए टेलीग्राम mining बहुत सारे प्रोजेक्ट है, लेकिन इसमें not coin आपका सर्वोपरि है। मैं हमेशा कहता था कि कोई प्रॉफिट देगा या ना देगा, जो आपका not coin है ये आराम से 400-500 डॉलर प्रॉफिट दे सकता है, लेकिन अभी यहाँ से आप दुगना कर लो प्रॉफिट, ठीक है। 400-500 डॉलर का मतलब कि आपके पास जितना टोकन होगा उस हिसाब से मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी लिस्टिंग गेन क्या होगी, binance पर आया है तो किस तरीके से फार्मिंग होगा और फार्मिंग करने से क्या बेनिफिट होगा, ठीक है, क्या सारी चीजें ए टू जेड इस वीडियो में डिस्क्राइब करने वाला हूँ। क्लेम कैसे होगा, किस दिन होगा, ए टू जेड। तो वीडियो को इन तक देखिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिएगा। अब मेरे टे, टेलीग्राम ग्रुप से आप लोग जो जरूर से जरूर जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, यहाँ पर न्यूज अपडेट देते रहता हूँ, वीडियो को इन तक देखिएगा, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप से आप लोग जुड़ जाइए जरूर से जरूर। अब अगर आप ट्विटर पे आएंगे, ठीक है, ट्विटर पे जैसे ही मैं शाम को मैच देख रहा था आरसीबी वगैरह वाला मैच देखने के बाद जैसे ही अपना ट्विटर हैंडल चेकआउट किया, तो इसके बाद देखा कि binance ने भाई एक पोस्ट किया हुआ है, introducing not coin not Binance launchpool farm not by staking BNB and FDUSD। इसको देख के मैं सरप्राइज हो गया, ट्वीट पे ट्वीट मैंने भी दिया और आप लोगों को भी अपडेट दिया, ठीक है। तो इसको देखने के बाद सरप्राइज तो हो ही गया कि भाई not coin हमारा जो है binance पर लिस्ट हो रहा है, bybit पर, आपका जो है मैक्स ग्लोबल पर, ये सब तो आम बात है उस पर लिस्ट होना, क्योंकि प्रोजेक्ट भी दमदार था और इसके पास कम्युनिटी भी 35 मिलियन की है, तो इस वजह से जो है binance पर लिस्ट हो रहा है। अब इसकी price कितनी जाएगी और क्या है, चलिए उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर binance ओपन कर लेता हूँ, ठीक है।
binance ओपन कर लेते हैं तो इसके नीचे देखेंगे तो इसको not coin ने भी रिट्वीट वगैरह किया है, तो उसको देखने की हमें जरूरत नहीं है। सबसे पहले launchpool क्या होता है इसको हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। आपके पास binance एक्सचेंज होगा, आप लोग यूज भी कर रहे होंगे क्योंकि binance एक्सचेंज तो लगभग सबके पास है। तो आप लोग अगर सर्च करेंगे यहाँ पर launchpool, ठीक है, launchpool सर्च करेंगे तो नहीं आएगा, लॉन्च पैड पे हो सकता है कि आए, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नेट का इशू है, तो लॉन्च पैड मैंने यहाँ पे क्लिक किया। लॉन्च पैड क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट आते हैं जो इनिशियल स्टेज में binance के यूजर को फार्मिंग करने का मौका मिलता है। इसको mining नहीं, हम लोग फार्मिंग बोलेंगे। जैसे कि हम लोग not coin की mining तो कर चुके हैं ऑलरेडी, अब यहाँ पर आया हुआ है तो आप लोग अपना बीएनबी या एफडीयूएसडी स्टेक करके कुछ मात्रा में यहाँ पर जो है आप not coin ले सकते हो। कितना टोटल सप्लाई है, सबसे बड़ी बात है कि यह भी रिलीज हो चुका है, इससे आप लोग जो है price का भी प्रेडिक्शन कर सकते हैं। भाई आप लोग जो है टोटल सप्लाई देख करके शौक हो जा शौक हो जाओगे और दुख भी होगा। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर यही लॉन्च पैड में आते हैं प्रोजेक्ट, लेकिन ये launchpool में आ रहा है, तो इस पे वाले इस launchpool वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे तो अभी देखेंगे कि यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो यह कब मिलेगा उसको भी मैं अभी डिटेल में दिखा देता हूँ। अभी यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा है, जैसे ही launchpool पर लाइव होगा उससे 24 घंटे पहले यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। It's mean जैसे यहाँ पर स्टेक करने का ऑप्शन इनेबल होने से 24 घंटे पहले यहाँ पर जो है आपको एक पेज बनता हुआ नजर आ जाएगा। कब होगा? 13 मई को जो है हम लोग यहाँ पर अपना स्टेक करके फार्मिंग कर पाएंगे, ठीक है। तो 12 मई को यहाँ पर हमें जो है इंटरफेस में देखने को मिल जाएगा। हमें कुछ नहीं करना रहता है, इसी ऑप्शन पे क्लिक करके यहीं पर जो है स्टेक वगैरह करने को दिया रहता है, तो हम लोग अपना बीएनबी वगैरह होता है तो उसको हम लोग स्टेक कर लेते हैं। अब यह तो ठीक है, इतना हमने समझ लिया। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैं कह रहा था price और इसका टोटल सप्लाई कितना launchpool में आ रहा है, price गेनिंग क्या होगा, इसको हम लोग यहाँ से देखते हैं, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा इंटरनेट ऑफ कर देता हूँ क्योंकि ये बार बार रिफ्रेश हो रहा है। तो यहाँ पर डिटेल दिया हुआ है कि 16 मई को लिस्टिंग होगी binance पर, तो यहाँ पे बूस्ट तो मिलेगा। 54 प्रोजेक्ट ये launchpool पर आया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं कि 24 घंटे पहले launchpool पर जो है ये आपको पेज देख आ, मिल जाएगा, नजर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि 3 दिन की mining फार्मिंग सेशन रहेगा, जो कि 13 मई को आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जीरो यूटीसी यानी कि रात में, ठीक है। binance will list 16 मई को यहाँ पर लिस्ट करेगा और बहुत सारे पेयरों में यहाँ पर ट्रेडिंग होगी, not BTC में, not USDT में, not BNB में, not FD में, not try trading में यहाँ पर होगा। सीट टैग इनका रहेगा अगर शेयर वगैरह करेंगे तो not, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि after the initial airdrop more token will be airdrop to user continuously, तो अपने बारे में बताया, विच में टोकन price फॉल, यहाँ पर बता रहा है कि इसकी price जो है फॉल्स हो सकती है। तो सबसे बड़ा यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दे दिया हुआ है कि बहुत सारे एयरड्रॉप का हर एक जगह से डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो price जो इसका फॉल्स भी जा सकता है, मतलब कि डाउन भी जा सकता है, क्योंकि जो लोगों ने माइन किया हुआ है उसको ये लोग, मतलब मैं भी सेल करूंगा आप भी सेल करेंगे तो price डाउन जाने की संभावना है। तो आप लोग उस टाइम एक्टिव रहना, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना, वहां पे आपको बहुत सारा इंस्ट्रक्शन मिलेगा, उसको फॉलो करके आप जो एक अच्छी प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। अब इसके बाद टोटल सप्लाई की बात करूं तो इसको मैं कैलकुलेट कर रहा था तो कुछ भैया अरब में जा रहा था, इकाई नौ सैकड़ा हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, दस अरब, खरब, यही होता है ना। तो आप लोग देख लो कि इतना ज्यादा इसकी सप्लाई है। और launchpool टोकन रिवार्ड में इसकी तीन परसेंट सप्लाई आ रही है, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तीन परसेंट सप्लाई आ रही है। और पूरा इनिशियल सर्कुलेशन में, जैसे कि किसी भी प्रोजेक्ट की मान लो हंड्रेड बिलियन सप्लाई होती है तो वो जब लॉन्च होता है तो अपना पूरा मार्केट में नहीं लाता है। जैसे okx अपना ला रहा है दस बिलियन उसकी टोटल सप्लाई है, लेकिन वो ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट ही मार्केट में आएगा, फिर धीरे धीरे करते हुए आएगा at the vesting time of period. तो वहां पे क्या होगा कि उसकी price फॉल्स होने की संभावना कम रहेगी। बट ये जो पूरा का पूरा मार्केट में एक बार में ही आ जा रहा है, तो ये थोड़ी सी मुझे शॉकिंग लगी कि पूरा का पूरा मार्केट में आ जा रहा है। ठीक है, तो पूरा यहाँ पर देख सकते हैं कि सर्कुलेशन में पूरा हंड्रेड परसेंट मैक्स सप्लाई इसकी आ जाएगी। अगर इसकी यहाँ पे बात करें कि हार्ड कितना आपको मिल सकता है, तो यहाँ पर इतना लिखा गया है, इसको भी आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे आप बीएनबी को स्टेक करके एटी फाइव परसेंट का यहाँ पर जो है आप अपना mining कंज्यूम कर सकते हैं। यही सब सारी चीजें यहाँ पर दी हुई हैं, तो आप लोग देख सकते हैं कि इसकी टोटल सप्लाई काफी ज्यादा है। हालांकि यूजर भी 35 मिलियन है। तो अब यहाँ पर क्या-क्या होने की संभावना है price वगैरह से रिलेटेड, तो चलिए इसको भी हम लोग थोड़ा सा डिस्क्राइब कर लेते हैं। आपने देखा कि भैया अरब में इसकी सप्लाई है, 35 मिलियन यूजर हैं। जो यूजर थे तो, तो ठीक है, पहले से थे। अब binance पर आने से क्या होगा, वर्ल्ड वाइड जितने भी क्रिप्टो के, मतलब अब समझ लो कि binance पर आ गया तो ऑलमोस्ट क्रिप्टो के जितने भी यूजर होंगे वर्ल्ड वाइड, उसमें से 75% लोग not coin को अब यहाँ पर जान जाएंगे। 35 मिलियन तो पहले से जान रहे थे, अब यहाँ पर जो है बहुत सारे लोग जान जाएंगे, तो फॉर्मिंग भी करेंगे, स्टेकिंग भी करेंगे, तो वहां से थोड़ा सा जैसे कि मार्केट में जो भी सप्लाई है सब में थोड़ा थोड़ा बढ़ जाएगी। कुछ लोग होल्ड करेंगे, कुछ लोग सेल करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा है कि पहले के अपेक्षा यहाँ पर जो है price थोड़ा सी जो है स्टेबल रहेगी। स्टेबल तो नहीं रहेगी, मतलब कि थोड़ा सा जो है उस हिसाब से उतना तेजी से फॉल नहीं होगा, पहली चीज। दूसरी चीज, तो यहाँ पर जैसा कि मैं कह रहा था कि इनिशियल लिस्टिंग गेन हमें जो है यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अब binance पर आया है तो अच्छा खासा यहाँ पर लिस्टिंग हमें देखने को मिल सकती है। लेकिन अभी फिलहाल की बात करें तो ऑलमोस्ट मोटी मोटा रख लो कि हमें जो है इसका देखने को मिल रहा था न्यूज में कि पॉइंट जीरो वन टू फाइव होगा, तो ठीक है, तो पॉइंट जीरो समझ लो कि पॉइंट के बाद एक जीरो तो लगा ही रहेगा। इसके बाद जो हमें यहाँ पर लिस्टिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि सप्लाई की बात करें तो काफी ज्यादा है भाई। Not coin पर आया है, अरे सॉरी binance पर आया है तो थोड़ा सा जरूर price में पंप हमें देखने को मिलेगा, बट हाँ ये तो पॉइंट में रहेगा ही। लेकिन अगर पॉइंट जीरो वन टू फाइव या पॉइंट जीरो फाइव ऐसे लिस्टिंग हो जाती है तो भी बड़ी अच्छी बात है। आप लोग कैलकुलेट करके बताना कि आपके पास कितना यहाँ पर जो है टोकन है और उस हिसाब से मल्टीप्लाई करके कमेंट में बताना कि आपका कितना डॉलर बन रहा है। अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि एक डॉलर दो डॉलर जाएगा तो मेरे समझ से तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा। फिर भी प्रेडिक्ट आप लोग भी अपना प्रेडिक्शन दीजिएगा। अगर गलती से जीरो मतलब कि जीरो पॉइंट जीरो नहीं लगा, जीरो पॉइंट वन हो गया, तब तो भाई सरप्राइज वाली बात रहेगी। लेकिन इसकी उम्मीद मुझे बहुत कम है, मैं आपको झूठी उम्मीद नहीं देना चाहता, ठीक है। बाकी यह देखते हैं कि कहाँ तक मेरा नॉलेज सटीक होता है। बाकी दूसरा जो मैं एग्जैक्ट बताने की बात कर रहा था वो चौदह मई को बताऊंगा और इसकी लिस्टिंग कब होगी, सोलह मई को। तो दो दिन पहले ही मैं इसकी price आप लोगों को बता दूंगा कि कितना होगा। क्यों मैं ऐसा कर रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मैं सोचा कि इसकी जो है फार्मिंग ग्यारह बारह तारीख से होगी, लेकिन अभी देख पा रहा हूं कि तेरह तारीख से होगी। तो एक दिन बाद मैं आपको बता दूंगा कि इसकी एग्जैक्ट price क्या होगी, एग्जैक्ट। लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ के रखें, तब मैं आपको जो है उस दिन बताऊंगा, क्योंकि मुझे कुछ क्लू मिला हुआ है जो कि चौदह मई को ही रिवील मैं कर पाऊँ कर पाऊंगा, ठीक है। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं और लाइक कमेंट।